अरे भाई ये इस पर इस पर दाओ काटून पर लगाओ येर चल्टीक है अरे बिटा क्या हुआ ममी जी मेरे पैल में बहुत दर्द हो रहा है ओ बदो मैं तुम्हारे ले क्या करू ममी जी मेरे लिए जूस ले आओ प्लीज हाँ हाँ भी लाती हूं मिटा ये लो ठांक ये ममी जी नकली आसू के तब कादिया ममी ने में को जूस भी दे दिया मैंने बश पैल का बाहना बनाया और मुझे जूस मिल रहा अब से जब भी मुझे कुछ चाहिए होगा मैं ऐसे करूँगा इपना मस्ट काडून खाना बईया हाँ अगर हम ये री आईडिया ममी बेस्त påil करें तू तुम कर ले ना आगही बात लो में अजे मान लेंगी हाँ ठीक है अभी बिटा तू मस्ट लंगलाका के की चल रहा हो अभी मेरे पेट में जार दो रा है अरे पेट में दर्दो रहा है तो नंगरा को चल रहे हूं ओ सोरी कोरी मेरे पेर में दर्दो रहा है कराँ तो मम्य जी नहीं चाहिंग ازबक्र मनि pinpoint लिख आ अजब हो यार्व क्या था लाड़ दर्द हुआ क्या बहुत ज़्यादा पर देखने में पैर तो ठीक ही लग रहा है अरे मम्मी ये घंध्रूनी चोट है तुम्हारा मतलब है अंध्रूनी आप वो भी जा सकती है अरे छोड़िये ना मेरे पैर में बहुत तो रहा है तुम पैर में सेख लगा लो ये ठीक हो जाएगा अरे मम्मी चोट में लगी है आपके मुझे पता है ना मुझे किस चीज सारा मिलना चाहिए मम्मी जी प्लीज अच्छा अच्छा ठीक है मुझे लगता है जरू कुछ न कुछ गड़वर है मुझे चेक करना होगा ये बहाने तो नहीं मार रहा ये लो बेटा जूस ठैंकियो मम्मी जी अच्छा बेटा बताओ मेरे साथ खेलोगे आज मुझे पहली बार मुझे खेलने के लिए जाड़ी नहीं मम्मी जी मेरे पेर में बहुत दर्द है और आपको इतना दो समझनाई चाहिए ना जिसके पैर में दर्द होता है उससे ऐसे नहीं खेलना चाहिए बड़ा चालाक हो रहा है अरे वाँ मज़ो आ गया बस ऐसे ही कुछ दिन और करणू यह मुझे दिखा रहा है कि यह चल भी नहीं पारा मुझे ऐसा कुछ करना होगा कि यह दोड़ा दोड़ा मेरे पास आए और फिर मैं इसके खुड पिटाई करूँगी अरे हेलो बेटा क्या तुम विष्णू के साथ खेलने आए हो मांप करना बेटा उसके पैर में चोट लगी हुई है इसे वो खेल नहीं सकता नहीं मैं खेलूंगा मैं जरूर खेलूंगा मामी जी मेरे दोस्त का आगया कौन सा दोस्त बेटा तुमने मुझसे अपने पैर के बार में जूट बोला ममी दिया अपने मेरे किप्री पिटाईगी और अब तो मेरा पैर अखी में तूट रहा गल्ती भी तुमारी थी कल तुम्हें डिस्चार्ज मिर जाए अगर घर चलना हाँ मुझे बहुत चोट लग गई चलो एक बात तो अच्छी हुई दो चार हापतों के लिए मुझे स्कूल लें जाना पड़ेगा अरे मम्मी जी ये होस्पिटल से लाने के लिए पापा नहीं आ सकते थे आपको तब ही ड्राइविंग अच्छी से आती रही है कई मेरी दूसरी कांग मेरा तूट जाए चुप रहो अगर तुम ऐसे ही बोलते रहोगे तो मैं ड्राइविंग तो ध्यान नहीं दे पाऊंगी मम्मी जी छोड़े स्पीड तो कम रखो तुम्हे मुझे पे विश्वास नहीं नहीं क्या नहीं मेरा मतलब है हाँ तुम बहुत भारी हो गयो थोड़ा कंखाया गरो इस तो क्या अपकर खाना खाता हूँ उपर से आप ऐसे बोल रही है क्या मतलब है तुमारा अगर तुमने दुबारा ऐसे बोला ना तो तुम्हारी दूसरे टांग भी चूट जाएगी उपर से कोई खाना नहीं मिलेगा अरे ममी जी आपने को सीडिस ले लिया मैं तो मज़ाग के बाचा मज़ाग भी नी समिशती मज़ाग छोड़ो इतनी दिनों बाद घर आयो फिर भी बदले नहीं अच्छा ममी जी ये बताएए भाया और पापा बीबी इसी घर में रहते हैं न अरे हाँ वो इसी घर में रहते हैं तुम तो ऐसे बुश्रियों जैसे साथ दिन से नहीं साथ सालों से घर नी आयो अच्छा मैं काम कर रही हूँ अगर तुम्हें बाथरूम जाना हो तुम मुझे बुला लेना अभी तुम चल भी ने सकते मेरा तो एक और काम बढ़ रहा ममी जी ममी जी हाँ बोलो मुझे बहुत तेज वाश्रूम आ रही है लेके के लिए न मैं तुम्हें यहाँ बढ़ा देती हूँ अरे नहीं नहीं ममी जी ज़र्वत नहीं है मुझे वाश्रूम थोरी आ रहा था मुझे बहुत दिना से वाश्रूम देखा नहीं थे ना अपने खाटा तो देखने आगे वस क्या तुमने मेरा कितना टाइम एस कर दिया आगे के कहानी होगी अगली वीडियो में बाइ बाइ एंड मस्ट सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरू करना ताकि आपको आगे की स्टोरी भी पता चले और थैंक्स फॉर वाच्चिंग